जय हिंद, भारत माता की जय। स्वागत है आपका दोस्तों जियो भी न्यूज़ पे। दोस्तों, काम की और अच्छी खबर बताने से पहले हम आपको बता दें कि प्रधानमंत्री narendra modi 30 मई को शाम सात बजे narendra modi दूसरी बार प्रधानमंत्री पद और गोपनीयता की शपथ लेंगे। जी हां दोस्तों, उस समय प्रधानमंत्री narendra modi बहुत बड़े ऐलान कर सकते हैं जिससे जनता को सीधा फायदा होगा। जी हां दोस्तों, वीडियो को पूरा देखिए। दोस्तों, narendra modi दूसरी सरकार का पहला तोहफा उन गरीब छोटे और दुकानदारों को मिल सकता है जो आर्थिक मोर्चे पर जूझ रहे हैं, जो ज्यादातर गरीब हैं या वे ऐसे किसान हैं जो अपने घर परिवार को अच्छी तरीके से नहीं चला पाते हैं। सरकार इन इस बार छोटे दुकानदारों को भी पेंशन देने की योजना बना रही है। आपको बता दें कि सरकार की प्रधानमंत्री श्रम योगी मानधन योजना के तहत दुकानदारों को भी शामिल किया गया है। इस बात में संकल्प पत्र में भाजपा ने रखा है, जिससे गरीब किसानों और दुकानदारों को पेंशन की सुविधाएं दी जाएगी। जी हाँ दोस्तों, प्रधानमंत्री narendra modi दूसरा फैसला देश के उन गरीब किसानों के लिए होगा जो दरअसल बीजेपी ने अपना घोषणा पत्र में कह दिया था। साठ साल के बाद उन किसानों को सामाजिक सुरक्षा के तहत सरकार उनको पेंशन देगी। शपथ के बाद पूर्ण बजट का ऐलान किया जा सकता है प्रधानमंत्री narendra modi के द्वारा, जिससे साठ वर्ष के किसानों को पेंशन की सुविधाएं भी दी जाएगी। जी हां दोस्तों, इस बार प्रधानमंत्री मोदी तीसरी सबसे बड़ी घोषणा यह है कि मोदी सरकार शपथ के बाद बजट में सब, सबकी कर्ज माफी योजना को भी लागू कर सकता है, जो बड़ा बदलाव लेकर के आएगा। सरकार की यूनिवर्सल डेट स्कीम के तहत ये कर्ज माफी हो सकता है, जिसका फायदा कामगार, किसानों और छोटे सेक्टर में काम करने वाले लोगों को मिलेगा। वे ऐसे लोग हैं जो अपनी, उनके पास तो पैसा नहीं है काम करने के लिए और सरकार उनको पैसा देगी, जिससे वे अपनी स्थिति को और भी सुधार सके। मोदी ने एक ऐसे प्रोजेक्ट की शुरुआत की है जिसमें से मोदी सरकार ने बेरोजगारों के मुद्दे पर निपटने के लिए एक बड़ी योजना बना रही है। इसके चलते कुछ ऐसी व्यवस्था की जाएगी कि देश भर में स्किल्ड लोगों को एक साझे प्लेटफॉर्म पर लाया जाएगा और इस प्लेटफॉर्म को दुनिया के बड़े-बड़े कंपनियों से जोड़ दिया जाएगा। इससे ऐसा होगा कि कंपनियों को स्किल्ड लोगों की जरूरत होगी तो वह इस प्लेटफॉर्म से लोगों को छांट करके सीधे नौकरी दे देगी। इस प्रोजेक्ट के बाद सरकार ने यह बात पूरी जानकारी रखेगी कि किन इलाकों और किन सेक्टर में किस तरीके के नौकरियों के अवसर हो रहे हैं और कहां कितनी नौकरी की डिमांड है। आपको बता दें कि इसी के हिसाब से ट्रेनिंग देने और प्लेटफॉर्म का इंतजाम भी किया जाएगा। मोदी सरकार नौकरी के नए अवसर उपलब्ध कराने के लिए एक प्रोजेक्ट पर काम कर रही है, जिसे नेशनल स्कीम रजिस्टर यानी कि एनएसआर कहा जाता है। मोदी सरकार कुशल कामगारों की एक लिस्ट बनाने जा रही है। बाद में इन सभी को कंपनी और संस्थाओं के संपर्क में लिया जाएगा। इससे कुशल और हुनरमंद नौजवानों को बेहतर अवसर मिलेंगे और बड़ी संख्या में युवाओं को रोजगार भी मिलेगा, जिससे उनका भविष्य उज्जवल हो सके। जी हाँ दोस्तों, 30 मई के बाद मोदी इस योजना की शुरुआत कर सकते हैं। live मीट की खबर के मुताबिक skill development and entrepreneur minister कुशल और हुनरमंद युवाओं का एक डाटाबेस तैयार कर रहा है, जिसमें करीबन दो करोड़ युवाओं का प्रोफाइल तैयार कर रहा है।
बाद में इन्हें योग्यता के हिसाब से लगभग बीस हजार कंपनियों और संस्थाओं के साथ मैच कराया जाएगा। जानकारी के मुताबिक यह डाटाबेस टेक्नोलॉजी कंपनी आईबीएम तैयार कर रही है। इस डाटाबेस में 22 मंत्रालयों, सरकारी विभागों और राज्यों के स्किल डेवलपमेंट प्रोग्राम में ट्रेनिंग लेने वाले युवाओं का डाटाबेस इसमें शामिल किया जाएगा, जिसकी मदद से इस प्रोजेक्ट में शामिल की गई लगभग बीस हजार से ज़्यादा कंपनियों को ज़रूरत के हिसाब से युवाओं को नौकरी मिल जाएगा और युवा अपने हिसाब से उस सेक्टर में नौकरी चुन सकता है। जी हाँ दोस्तों, इसी तरीके के वीडियो और मोदी सरकार से जुड़ी हर खबर live अपडेट के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और पास में लगे बेल आइकन को जरूर से दबा दे ताकि हम जो भी वीडियो डालें आप तक हमारे वीडियो को पहुंच सके और आप इस तरीके के वीडियो देख सके। जी हाँ दोस्तों, वीडियो यदि अच्छा लगा तो लाइक करें, यदि अच्छा नहीं लगा तो डिसलाइक करें और अपना वोट जरूर दें। जी हाँ दोस्तों, सरकार ने कहा था कि मध्यम वर्ग को करो और उसको राहत देने के लिए भी कदम उठा रही है। इसके अलावा जीएसटी का भी सरलीकरण के लिए पूरी जानकारी होने की संभावना है और नई सरकार के गठन के बाद सरकार प्राइवेट इन्वेस्टमेंट को भी बढ़ावा देने और मांग के नई जान फूकने के लिए खास तरीके से तैयार कर रही है। आपको बता दें कि वर्ष 2018 और 19 में पूरे साल के लिए सकल घरेलू उत्पाद के अनुमान सात प्रतिशत होने के मद्देनजर चौथी तिमाही में जीडीपी घटकर के छह दशमलव पाँच प्रतिशत रहने की उम्मीद बताई जा रही थी, लेकिन हाल के महीनों में निजी कंपनियों में कमी के लिए करों और उपभोक्ताओं बिक्री के लिए आई गिरावट मांग की कमी का संकेत बता रहे। लेकिन अगर जुलाई में बजट पेश किया जाता है तो टैक्स में कमी आ जाएगी। इसके तहत जीएसटी 2.0 को लेकर भी सरकार पहले ही यह चर्चा कर चुकी है, जिसके अनुमान के तहत आसान यह होगा कि रेट स्ट्रक्चर की सीमाक्ष पर पेट्रोलियम जैसे उत्पादों को जीएसटी के दायरे पर लाना शामिल कर दिया जाएगा। जीएसटी के चार स्लैब पाँच प्रतिशत, बारह प्रतिशत, अठारह प्रतिशत और अट्ठाईस प्रतिशत को घटा करके अब दो मुख्य स्लैबों में किया जाना होगा।